दोस्तों, मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। तीन दिन से कोरोना पीड़ितों की संख्या में मध्य प्रदेश में जबरदस्त बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर Corona Virus का नया हब बनती जा रही है। अभी तक सिर्फ इंदौर शहर में कोरोना के एक दर्जन से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं, जबकि पूरे मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या 26 हो गई है। दो लोगों की मौत हो चुकी है। Corona Virus के प्रकोप को देखते हुए पूरा मध्य प्रदेश लॉकडाउन है, लेकिन लगातार बढ़ रहे कोरोना मरीजों के मामले में मध्य प्रदेश की नई नई बनी शिवराज सिंह चौहान की सरकार के माथे पर चिंता की लकीरें खींच दी हैं। हालांकि मध्य प्रदेश सरकार ये दावा कर रही है कि कोरोना पीड़ित मरीजों की हर संभव मदद और इलाज की व्यवस्था हम कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद लोग बहुत घबराए हुए हैं। इंदौर के जिन इलाकों में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं, उन इलाकों को कैंटोनमेंट एरिया घोषित कर दिया गया है। मतलब मरीजों के घर से तीन किलोमीटर के दायरे तक किसी भी व्यक्ति को आने जाने की आज्ञा या इजाजत नहीं है, किसी को भी आने जाने नहीं दिया जा रहा है। दोस्तों, इन इलाकों के लगभग दस हजार लोगों को होम क्वारंटाइन कर दिया गया है। राज्य में कई कोरोना पीड़ित ऐसे भी हैं जिनका कोई भी ट्रैवल इतिहास यानी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, मतलब ये कभी भी देश से बाहर नहीं गए। और इसलिए अब हेल्थ डिपार्टमेंट को ये डर सता रहा है कि Corona Virus का ये संक्रमण कहीं कम्युनिटी ट्रांसमिशन तो नहीं हो गया, जो कि थर्ड स्टेज जिसे हम कह रहे हैं, और ये सबसे ज्यादा दोस्तों खतरनाक है। इस बीच मध्य प्रदेश सरकार ने 12,125 लोगों की एक लिस्ट जारी की है जो 15 फरवरी के बाद विदेश से मध्य प्रदेश लौटे हैं और आपको हैरानी होगी, इनमें सबसे ज्यादा इंदौर के रहने वाले लोग हैं, दूसरे नंबर पर भोपाल है। ऐसा कहा जा रहा है कि इसी कारण इंदौर में कोरोना पीड़ितों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हुई। विदेश से आए इन लोगों को हेल्थ डिपार्टमेंट ने होम क्वारंटीन करने का आदेश दिया है और यह आदेश सख्त आदेश है। भले ही कोरोना का खतरा बढ़ा हो, लेकिन मध्य प्रदेश के लोगों के हौसले कम नहीं हुए। दोस्तों, मध्य प्रदेश में कई जगहों पर लॉकडाउन से परेशान लोगों की मदद के लिए एनजीओज यानी कि स्वयंसेवी संस्थाएं आगे आ रही हैं। लोग एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। अगर लोगों के हौसले ऐसे ही बुलंद रहे तो आने वाले दिन में मध्य प्रदेश वाले कोरोना को जरूर हरा देंगे और फिर अपने देश की तरह मध्य प्रदेश भी विकास की भागीदारी में शामिल हो जाएगा। तो अगर आप लोगों को कोई भी तकलीफ हो, परेशानी हो या आपको कोई ऐसा ज़रूरतमंद व्यक्ति दिखे तो अपनी हैसियत के अनुसार उसकी मदद प्लीज़ करें। और हाँ दोस्तों, सोशल डिस्टेंसिंग यानी आप लोगों से तो बहुत दूर रहें, क्योंकि कोरोना से लड़ने का सबसे शक्तिशाली ताकतवर हथियार यही है कि आप किसी से नहीं मिलें, अपने आप को घरों में कैद कर लें।